लंबे समय से बीमार भारत के पूर्व रक्षा मंत्री ने मंगलवार को अपनी आखरी सांसे ले। जॉर्ज फोर्नांडस ने भारत के रक्षा मंत्री के तौर पर साल 1998 से 2004 तक अपनी सेवाये दी। भारत की सेवा के लिए उनका योगदान मात्र रक्षा मंत्री तक ही सीमित नहीं था। संचार, उद्धोग और रेलवे आधी विभागों में भी उन्होंने काम किया था। फोर्नांडस सत्तर के दशक में सामाजवादी आंदोलन के सबसे प्रमुख नेताओं में से एक थे। फोर्नांडस को 1975 के एमरजेंसी में हुए रेलवे पत्री उड़ाने और डाइनमाइट की तसकरी करने के आरोप में गिरफतार किया गया था। उन्होंने 1977 में जेल से चुनाव लड़ा और बिहार में मुझपरपूर नर्वाचन छेत्र जीता। रक्षा मंत्री के तौर पर उन्होंने देश के दो सबसे महत्वपूर्ण घड़नाओं, कारगिल के जंग और पोकरन में परमानु परिक्षन का निरक्षन किया। जॉर्ज फर्नांडेस ने अपनी जिंदिगी बड़ी ही सादगी से जी। उनके निधन पर प्रधान मंत्री मोदी के साथ कई राजनेताओं ने सोशल मीडिया पर दुख जता है। आप पूर्व रक्षा मंत्री को किन बातों के लिए याद रखेंगे। कमेंट करके हमें जल्म बताएं।